हेलो दोस्तों, Top Tour Zone में आपका स्वागत है। और देखिए दोस्तों, आज हम लेके आए हैं UTET के लिए NCERT क्लास सेवन की साइंस बुक से पार्ट टू, जिसमें हम करेंगे दो चैप्टर, रेशों से वस्त्र तक और उष्मा। इससे पहले हमने पार्ट वन में भी दो चैप्टर कर लिए थे, तो आप ज़रूर देखें। तो देखिए दोस्तों, यहाँ से UTET में लगातार क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं और आपको हम बताएंगे 2018 में भी यहाँ से एक क्वेश्चन पूछा गया था, तो इसको बताएंगे। तो देखिए दोस्तों, जो NCERT के नोट्स हैं काफ़ी इंपॉर्टेंट नोट्स हैं। यहाँ पे अगर हम बात करें, आप एक बार NCERT पढ़ लेते हैं तो ये केवल UTET के लिए नहीं, अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी करते हैं तो इस सभी के लिए यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ तक कि अगर हम बात करें कि जो सिविल की तैयारी करते हैं जो भी कैंडिडेट, वो भी एक बार NCERT बुक ज़रूर पढ़ते हैं, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पे जो हम पहले चैप्टर करेंगे, चैप्टर थर्ड है रेशों से वस्त्र तक। तो यहाँ से आपको बता दें कि क्वेश्चन 2018 में पूछा गया था। तो चलिए शुरू करते हैं। एक बार हम इसको NCERT में भी देख लेते हैं, हम किस किस चीज़ के बारे में जानेंगे। तो देखिए दोस्तों, क्लास सेवन में थर्ड चैप्टर है रेशों से वस्त्र तक, आप देख सकते हैं NCERT बुक है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ से आपको बता दें कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है और यहाँ पे बताया गया कि ऊन कैसे प्राप्त किया जाता है और किस चीज़ से प्राप्त किया जाता है, इसके बारे में दिया गया है। यहाँ पे ऊन प्रदान करने वाले जंतु के बारे में दिया गया है, जैसे ऊँट है, याक है, यहाँ पे अगर हम बात करें लामा, एपेलका, और इसके अलावा एक बकरी है, अंगोरा बकरी है, और यहाँ पे चीरू बकरी के बारे में बताया गया है। और याद रखिए दोस्तों कि यही क्वेश्चन जो था पूछा गया था, ये देखिए यहाँ पे पश्मीना शॉल, तो ये पूछा गया था, आपको बता दें एग्जाम में कि जम्मू कश्मीर में पश्मीना शॉल के व्यवसाय के लिए किस जानवर का दोहन किया जा रहा है। ये क्वेश्चन जो था वो आपका NCERT, यहाँ पे अगर हम बात करें तो ये NCERT की बुक में दिया गया है, आप देख सकते हैं यहाँ पर। और ये क्वेश्चन जो था यहीं से पुटअप किया गया था और 2018 में पूछा गया था। तो ये हमारे पास इसका पेपर भी अभी हम आपको दिखाएंगे, वहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया है। तो देख सकते हैं इस प्रकार से बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो यहाँ से पूछा जाता है। इसके अलावा अगर हम बात करें तो रेशम का उत्पादन किसमें किया जाता है, रेशम को ऊन में कताई कैसे की जाती है, तो यहाँ से भी आपको बता दें क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो देख लीजिए यहाँ पर बताया गया किस प्रकार से भेड़ से जो है वो ऊन निकाला जाता है, ऊन उतारा जाता है, फिर उसको अभी अभी मार्जा किया जाता है, फिर उस प्रकार से रेशे से मशीनों से ऊन बनाया जाता है। तो ये देखिए धागे के रूप में फिर हमारे पास आता है, तो इस प्रकार दिखाया जाता है। इसके अलावा अगर हम बात करें तो यहाँ पे रेशम के बारे में बताया गया है, जिसमें रेशम कीट पालन सेरीकल्चर कहलाता है, इनके बारे में दिया गया है। तो देख सकते हैं यहाँ पे, ये देखिए यहाँ पे किस प्रकार से यहाँ पे कोकून का निर्माण होता है, किस प्रकार से पूरा दिखाया गया है। यहाँ से क्वेश्चन बार बार एग्जाम पूछा जाता है। तो देखिए इस प्रकार से चैप्टर है, तो हम यहाँ पे करेंगे इसको चैप्टर को। तो चलिए शुरू करते हैं। तो चलिए दोस्तों, पहला पॉइंट है यहाँ पे, रेशम कीटों से रेशम तथा भेड़ बकरी एवं याक से ऊन प्राप्त की जाती है, अतः रेशम और ऊन जातक रेशे हैं। तो देखिए दोस्तों, आपको बता दें सबसे पहले कि जो रेशम है, रेशम कीटों से तो रेशम प्राप्त किया जाता है, और भेड़ बकरी और याक, याक भी एक पशु होता है, तो इससे जो है इससे ऊन प्राप्त किया जाता है। ऊँट, लामा और एपेलका, जो कि अभी भी हमने आपको यहाँ पर दिखाया था, NCERT में इमेज दिखाई थी इसकी, एपेलका, ऊँट और लामा, इनके बालों से भी ऊन प्राप्त किया जाता है और इनके बालों को संसाधित करके ऊन प्राप्त किया जाता है। भारत में अधिकतर भेड़ों को ऊन प्राप्त करने के लिए पाला जाता है। तो देखिए दोस्तों, आपको बता दें कि भारत में जितनी भी ज़्यादा का जो भेड़ें होती हैं उनको ऊन प्राप्त करने के लिए ही पाला जाता है। भेड़ के शरीर में बालों को उतारकर पहले अभिमार्जन व छटाई की जाती है और फिर सुखाने के बाद उन्हें काट कर उनसे ऊन प्राप्त किया जाता है। तो वहाँ पे हमने आपको दिखाया दोस्तों, यहाँ पर आपको एक बार फिर से दिखाते हैं किस प्रकार से यहाँ पे उनके बालों को उतार करके अभिमार्जन किया जाता है। तो देखिए दोस्तों, इस ये है यहाँ पर सबसे पहले भेड़ों के ऊन को उतारा जाता है, फिर इसका अभिमार्जन किया जाता है, फिर इसकी कताई की जाती है और फिर उससे धागा बनाया जाता है। तो ये प्रोसेस दिखाई गई है। इसके साथ ही हम आपको इसकी इमेज भी दिखाते हैं एपेलका की। देखिए ये है एपेलका, इस प्रकार का जानवर है, ये देख सकते हैं आप एपेलका, ये लामा, इधर चीरू और जिसको भेड़ बकरी भी कहते हैं यहाँ की, ये आप देख सकते हैं। इसके अलावा ये अंगोरा बकरी है, इनसे पश्मीना शॉल बनाई जाती है। तो ये देखिए आप यहाँ पर, तो ये यहाँ पे दिए गए हैं, तो इनके इमेज यहाँ पर दिए गए हैं, आप इससे आसानी से समझ पाएंगे। तो देख सकते हैं यहाँ पे भेड़ के शरीर के बालों को उतारकर मार्जन व छटाई की जाती है और फिर सुखा सुखाने के बाद उनको काट करके ऊन प्राप्त किया जाता है। अपने जीवन चक्र में रेशम कीट रेशम के रेशों की कताई करके कोकुन बनाते हैं। तो ये इंपॉर्टेंट है। तो देखिए दोस्तों, क्योंकि आपको बता दें कि जो रेशम कीट है उनसे जब रेशम से रेशा बनाया जाता है तो सबसे पहले अगर हम बात करें तो उनसे कताई करके क्या करा जाता है, कोतुन बनाते हैं, कोकुन बनाते हैं, तो कोकुन कहा जाता है। रेशम जो होता है वो रेशम फाइबर प्रोटीन से बने होते हैं। तो ये भी पूछा गया था एक बार एग्जाम में कि जो रेशम होते हैं वो किससे बने होते हैं, तो वो फाइबर प्रोटीन से बने होते हैं। कोकुनों से रेशम के रेशों को पृथक करके उनका संसाधन किया जाता है और फिर रेशम का धागा बनाया जाता है। इस प्रक्रम को रीलिंग कहते हैं। तो देखिए दोस्तों, आपको बता दें कि सबसे पहले आपको उन्हें पता होना चाहिए कि जो पत्तियां होती हैं, इन पत्तियों को खाने के लिए जो है रेशम के जो कीड़े होते हैं इन पत्तियों को खाते हैं। और ये जो कीड़े होते हैं ये इस प्रकार से होता है। अगर हम बात करें रेशम के जो कीड़े होते हैं तो ये कीड़े क्या करते हैं, इसको खाते हैं और इसको खा खा करके अपने ऊपर एक प्रकार की लार से एक लार्वा बना देते हैं। और ये क्या होता है कि इसके अंदर हो जाते हैं। तो ये एक स्टेज होती है, कोकुन स्टेज बोलते हैं इसको। तो जैसे ही ये क्या करता है कि अपने चारों तरफ ऊपर से लार्वा छोड़ते हैं और जो है यहाँ पे रेशम का निर्माण करते हैं। तो इनको देखा जाता है यहाँ पे समय समय पर। तो देखिए दोस्तों, क्योंकि जैसे ही यहाँ पे पूरा लार्वा तैयार कर देते हैं तो इनको गर्म पानी में डाल करके इनको कीड़ों को मार लिया जाता है और इनसे रेशम प्राप्त कर लिया जाता है। क्योंकि अगर यहाँ पर थोड़ी भी गलती हो तो ये ये जो लार्वा है इससे ये बाहर निकल जाते हैं और तितली के रूप में ये उड़ जाते हैं। तो इस वजह से इसको देखना पड़ता है। तो जैसे ये लार्वा कंप्लीट होता है इसको गर्म पानी में डाल करके इनको मार जाता है। तो ये स्टेज जो होती है कोकुन स्टेज कहलाती है इस वाली को। अगर ये यहाँ पर अगर समय पर नहीं देखा गया तो ये जो है इस रेशम को फाड़ करके और जो है एक तितली के रूप में, आपने देखा होगा जो घरों में जो कीड़े होते हैं, जो तितलियाँ होती हैं, उनकी भी यही स्टेज होती है। वो भी पहले कीड़े होते हैं, फिर बाद में उनकी लार्वा स्टेज होती है और उसके बाद वो जो है कुछ समय के बाद तितली बन जाते हैं। तो उस सेम उसी तरह से यहाँ पर रेशम के कीड़े में भी यही प्रकार की प्रोसेसिंग होती है।
नेक्स्ट अगर हम बात करें, बकरी के बालों में भी ऊन प्राप्त की जाती है। अंगोरा ऊन को अंगोरा नस्ल की बकरियों से प्राप्त किया जाता है, जो कि जम्मू कश्मीर के पहाड़ी क्षेत्रों में पाई जाती है। कश्मीरी बकरी की त्वचा में के निकट मुलायम बाल यानी फर होते हैं। इनसे बेहतरीन शॉलें बनाई जाती हैं, जिन्हें पश्मीना शॉल कहते हैं। जम्मू कश्मीर में पश्मीना शॉल के व्यवसाय के लिए चीरू, जो कि जिस बकरी का नाम है यहाँ पर, जिसकी अगर हम बात करें जिसके मुलायम फर होता है, तो इसका दोहन किया जा रहा है। तो आपको बता दें क्योंकि इससे पश्मीना शॉल बनाए थे, पश्मीना शॉल जो है वो पूरे विश्व में यहाँ पे प्रसिद्ध है। तो इसके लिए जो चीरू बकरी है इसका ज़्यादा दोहन किया जा रहा है, यानी इसको मारा जा रहा है। तो यही क्वेश्चन जो था आपको बता दें कि ये देखिए दो हज़ार अठारह में पूछा गया था, इसलिए हमने यहाँ पे, इसीलिए दोस्तों हम आपको पाँच साल का पेपर करवा रहे हैं कि ताकि आपको यहाँ पे पता चले कि कौन से क्वेश्चन कहाँ से पूछा रहे हैं। तो देखिए हमारे पास सेट डी है, दो हज़ार अठारह का पेपर है ये। और अगर आप देखें यहाँ पे, ये देखिए क्वेश्चन नंबर डी में जो था 126 नंबर था यहाँ पर। तो ये देखिए यहाँ पे दिया गया था कि जम्मू कश्मीर में पश्मीना शॉल के व्यवसाय ने किस प्राणी को बृहद स्तर पर दोहन किया है। तो यहाँ पे देख सकते हैं कस्तूरी मृग दिया गया था, चीरू दिया गया था, रैबिट दिया गया था, हिरन दिया गया था। तो कस्तूरी मृग तो वहाँ पे वैसे भी अगर हम बात करें तो कस्तूरी मृग से यहाँ पे शॉल तो नहीं बनाई जाती है। तो जो चीरू है, चीरू एक प्रकार की बकरी है, तो इसका राइट आंसर बी वाला सही था। तो देख सकते हैं ये क्वेश्चन था यहाँ पे पूछा गया था, इसीलिए हम आपको पाँच साल के प्रीवियस पेपर भी करवा रहे हैं। अब आगे बढ़ते हैं हम यहाँ से। तो इस प्रकार से यहाँ पे तो एग्जाम व्यू से देखिए क्या क्या इंपॉर्टेंट है। तो रेशम की उत्पत्ति सबसे पहले कहाँ से हुई, तो चीन में हुआ, तथा वर्तमान में सबसे ज़्यादा रेशम का उत्पादन चीन में किया जाता है। तो ये आपको याद रखना है दोस्तों कि सबसे पहले अगर हम बात करें तो रेशम का जो उत्पत्ति हुई थी वो चाइना में हुई थी, और रेशम का जो उत्पादन होता है वो चीन में ही किया जाता है। भारत के कर्नाटक राज्य, आंध्र प्रदेश में सर्वाधिक रेशम का उत्पादन होता है। तो याद है कि सबसे पहले अगर हम बात करें तो भारत के कर्नाटक में रेशम का उत्पादन ज़्यादा होता है, फिर आंध्र प्रदेश में। रेशम चार प्रकार के होते हैं, टार्स, मुगा, एरी, सैतूती और मलबरी। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये चार प्रकार के रेशम के भी चार प्रकार के होते हैं, टर, ट, टार्स या फिर टर्सरी, मुगा, एरी और सैतूती या फिर जिसको मलबरी कहते हैं। रेशम कीट का पालन को सेरीकल्चर कहलाता है। और याद रखिए ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है कि भारत में केंद्रीय रेशम अनुसंधान संस्थान, ये बार बार एग्जाम पूछा गया कहाँ पर है, तो यह है बहरामपुर जो कि कोलकाता में पड़ता है। अब चलिए यहाँ पे सेकंड चैप्टर है उष्मा, इसके बारे में आते हैं। तो तापमामी यानी अगर हम बात करें थर्मामीटर, थर्मामीटर एक डिवाइस है जिससे टेम्परेचर मापा जाता है। डॉक्टरी थर्मामीटर का उपयोग शरीर के टेम्परेचर मापने के लिए किया जाता है। इस थर्मामीटर का परिसर यानी जो रेंज होता है वो 35 डिग्री से 42 डिग्री तक होता है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, जो आप डॉक्टरों के पास जाते हैं तो उसमें जीरो डिग्री से स्टार्ट नहीं होता है, जीरो से हंड्रेड तक नहीं आता कहीं भी, वो पैंतीस से स्टार्ट होता है और बयालीस तक जाता है, क्योंकि आपको पता होना चाहिए हमारे शरीर का टेम्परेचर भी जो है वो यहाँ पर अगर हम बात करें।
तो आपको पता ही होगा दोस्तों, क्योंकि आपको बता दें कि जो मनुष्य का जो तापमान, सामान्य तापमान होता है वो सैंतीस डिग्री सेल्सियस होता है और फ़ारेनहाइट में नाइन्टी एट पॉइंट यहाँ पे सिक्स होता है। तो इस प्रकार से यहाँ पे अगर हम बात करें तो डॉक्टरी जो थर्मामीटर होता है उनका स्टार्ट यहाँ से पैंतीस से होता है और बयालीस तक लास्ट होता है, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। जबकि अगर हम जो प्रयोगशाला में जो लैब में जो यूज करते हैं थर्मामीटर वो कितना होता है, तो उसका जो रेंज होता है वो दस डिग्री सेल्सियस से लेकर के एक सौ दस के बीच होता है, जो आपने लैब में देखा होगा। तो उसमें स्टार्टिंग जो होती है वो दस से होता है, पारा जो होता है आपका देखेंगे अगर आप तो पारा दस पे रहता है स्टार्टिंग पॉइंट पे, और अगर आप बॉइलिंग में बॉयल करते हैं किसी चीज़ को अगर वहाँ पे देखते हैं तो लास्ट जो है ऊपर तो एक सौ दस तक जाता है अधिकतम, ठीक है। मानव शरीर का सामान्य तापमान की बात बात करें तो सैंतीस डिग्री सेल्सियस होता है नाइन्टी एट फ़ारेनहाइट में, और केल्विन में पूछा जाए तो तीन सौ दस केल्विन। तो इस प्रकार से यहाँ पे उष्मा वाले चैप्टर से यहाँ पे इंपॉर्टेंट थे। अब देख लेते हैं इसमें से जो एग्जाम व्यू से पूछे गए हैं। तो एसआई सिस्टम में तापमान की इकाई जो होती है वो केल्विन होती है, ये याद रखना है। सूर्य का जो ताप होता है वो पायरोमीटर तापमापी से के द्वारा मापा जाता है। इसमें आठ सौ डिग्री से ऊपर का तापमान मापा जाता है। पायरोमीटर को ही विकिरण तापमापी कहा जाता है। तो यहाँ से बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिए कि जो 800 डिग्री सेल्सियस है इससे ज़्यादा का अगर तापमान मापना है तो पायरोमीटर से मापा जाता है। और सूर्य का जो तापमान है वो भी इसी से मापा जाता है, तो इसी को पायरोमीटर को ही विकिरण तापमापी भी कहा जाता है। तो कहीं कहीं पूछा जा सकता है कि सूर्य का तापमान किससे मापा जाता है, तो कहीं पर अगर पायरोमीटर नहीं दिया हो तो वहाँ पे विकिरण तापमापी दिया हुआ है, हिंदी में कहते हैं इसको विकिरण तापमापी और इंग्लिश में यहाँ पे पायरोमीटर कहा जाता है। विद्युत केतली के पानी संवहन के कारण गर्म होता है, तो ये इंपॉर्टेंट है, याद रखिए। नेक्स्ट यहाँ पे सूर्य की ऊष्मा पृथ्वी पर विकिरण के माध्यम से पहुँचती है और माइनस चालीस डिग्री पर सेल्सियस पर और फ़ारेनहाइट का तापमान समान होता है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बार बार एग्जाम में पूछा गया है कि देखिए माइनस चालीस डिग्री जो है यहाँ पे सेल्सियस नहीं होगा, केवल माइनस चालीस डिग्री पर अगर हम बात करें तो सेल्सियस और फ़ारेनहाइट एक ही तापमान पर होते हैं, क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि जो सेल्सियस है, सेल्सियस में अगर आप बात करें यहाँ पे सैंतीस डिग्री तो फ़ारेनहाइट में ज़्यादा होता है, फ़ारेनहाइट में 98। जैसे अगर हम मनुष्य का अगर हम टेम्परेचर की बात कर लें तो सेल्सियस में आपका अगर टेम्परेचर कितना है 37 डिग्री सेल्सियस, लेकिन फ़ारेनहाइट में 98.6 फ़ारेनहाइट होता है, ठीक है। तो आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा अंतर है, लेकिन माइनस चालीस पर डिग्री सेल्सियस और फ़ारेनहाइट समान होता है। ये क्वेश्चन बारह पूछा गया है। और याद रखिए कि न्यूनतम जो संभव तापमान है वो माइनस दो सौ तिहत्तर डिग्री सेल्सियस है, इससे कम तापमान कभी भी नहीं जाता है और इससे कम कोई अभी यहाँ पर आंकड़े नहीं बने हुए हैं। नेक्स्ट यहाँ पे जब बर्फ़ पिघलती है तब आयतन घटता है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जो पदार्थ अपने से होकर ऊष्मा को आसानी से प्रवाहित कर होने देते हैं उन्हें ऊष्मा चालन कहते हैं। गहरे रंग की वस्तुएँ हल्के रंग की वस्तुओं की अपेक्षा ऊष्मीय विकिरण की अच्छी अवशोषक होती हैं। यही कारण है कि हम गर्मियों में हल्के रंग के वस्त्रों को वस्त्रों में अधिक आराम का अनुभव करते हैं। तो देखिए दोस्तों, एक एक पॉइंट जो है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इनको आप नोट जरूर कर लीजिएगा। सर्दियों में ऊनी वस्त्र हमें गर्म रखते हैं, इसका कारण यह है कि ऊन ऊष्मारोधी हैं तथा इसके रेशे के बीच वायु फंसी रहती होती है। तो देखिए दोस्तों, इसीलिए जो है जो ऊनी वस्त्र जो होते हैं वो हमको ज़्यादा गर्मी देते हैं। अब देखिए यहाँ पे प्रैक्टिस कर लेते हैं। केल्विन मान में मानव शरीर का सामान्य तापमान कितना होता है? तो देखिए दोस्तों, हमने अभी आपको यहाँ पर बताया, आप देख सकते हैं कि केल्विन में अगर जो मनुष्य का तापमान है वो 310 केल्विन होता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं डी ऑप्शन सही दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन था यहाँ पर, ऊष्मा का संचरण विधि है। तो ऊष्मा का संचरण विधि यहाँ पे अगर हम बात करें तो चालन भी है, संवहन भी है और विकिरण भी है। तो लोग सभी सही दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, सूर्य की ऊष्मा पृथ्वी पर निम्न में से किस प्रकार के संचार के माध्यम से आती है? तो वो किसके द्वारा आती है? तो विकिरण के माध्यम से। तो बी ऑप्शन सही दिया गया है। भारत के किस राज्य में रेशम का सबसे ज़्यादा उत्पादन होता है? तो वो है कर्नाटक में। तो ये ऑप्शन सही दिया गया है। रेशम धागा किसका बना होता है? तो रेशम धागा जो है एग्जाम में पूछा गया है, प्रोटीन का बना होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, सबसे ज़्यादा रेशम का उत्पादन कौन सा देश करता है? तो चाइना जो है वो सबसे ज़्यादा करता है। तो देखिए दोस्तों, इस प्रकार से यहाँ से क्वेश्चन बार बार बने हैं। एक क्वेश्चन हमने आपको दिखा दिया, इस प्रकार से 2018 में ये वाला पूछा गया था। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसलिए दोस्तों हम आपको कहते हैं कि पाँच साल का पेपर जरूर देखिए, इससे आपको पता चलेंगे कि किस चैप्टर से और कैसे क्वेश्चन बन रहे हैं।